नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से Shyam Education world YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जानेंगे Electrical Engineering के 5th semester में हमें कितने सब्जेक्ट पढ़ने हैं और कितने सब्जेक्ट का प्रैक्टिकल और वाइवा होगा, इसके बारे में पूरी डिटेल जानकारी। तो आइए दोस्तों देखते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों Electrical Engineering के 5th semester में टोटल हमें 5 सब्जेक्ट पढ़ने होते हैं जो कुछ इस प्रकार हैं, जिसमें सबसे पहला नंबर पे जो सब्जेक्ट है हमारा वो है industrial management and entrepreneurship development. ये सब्जेक्ट 5th semester में ऑल ब्रांच में कॉमन सब्जेक्ट होता है, चाहे मैकेनिकल हो या इलेक्ट्रिकल हो या सिविल हो या इलेक्ट्रॉनिक्स हो, सभी ब्रांच के लिए ये सब्जेक्ट कॉमन होता है। इसमें आपका समर ट्रेनिंग होता है जिसे इंडस्ट्रियल मैनेजमेंट कहते हैं। इसका केवल रिटन एग्जाम होता है, इसमें कोई प्रैक्टिकल वाइवा नहीं कराया जाता है। नेक्स्ट दूसरा सब्जेक्ट है जो हमारा वो है स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन। इसमें केवल रिटन एग्जाम होता है, इसका कोई प्रैक्टिकल वाइवा नहीं कराया जाता है। इसमें आपको स्विच गियर और प्रोटेक्शन के बारे में पढ़ाया जाता है। नेक्स्ट तीसरा सब्जेक्ट है जो हमारा वो है PLC micro controller and SCADA. इसमें आपका प्रैक्टिकल वाइवा और रिटन एग्जाम तीनों कराए जाएंगे। इसमें आपका प्रैक्टिकल 35 नंबर का होता है और थ्योरी 50 नंबर का होता है। नेक्स्ट चौथा सब्जेक्ट है जो हमारा वो है इलेक्ट्रिकल मशीन सेकेंड। जैसे आपने पिछले सेमेस्टर में इलेक्ट्रिकल मशीन फर्स्ट पढ़ा था, सेम उसी तरीके से आपको इलेक्ट्रिकल मशीन सेकेंड को पढ़ना होगा। इसमें आपका जो मशीन होता है उनके कुछ एडवांस लेवल की चीज़ों के बारे में पढ़ाया जाता है। इसमें आपका रिटन एग्जाम, प्रैक्टिकल, वाइवा तीनों कराए जाएंगे। नेक्स्ट और लास्ट सब्जेक्ट है जो हमारा वो है इलेक्टिव। इसमें आपका केवल थ्योरी एग्जाम होता है, इसमें कोई प्रैक्टिकल वाइवा नहीं कराए जाते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि diploma in electrical engineering 5th semester से रिलेटेड इस सिलेबस के बारे में वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो please like and subscribe this channel. Thanks for watching video. मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ।